हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप लोग सभी को अपने YouTube channel bright future live platform में। इस क्लास में हम लोग जनरल साइंस का इम्पोर्टेंट क्वेश्चन रिवीजन करने वाले हैं, जो एसएससी जीडी एग्जाम के लिए काफ़ी इम्पोर्टेंट है। इस क्लास में फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी का क्वेश्चन रहने वाला है। तो इस क्लास का पहला क्वेश्चन है, किसकी उपस्थिति के कारण पंछियों और कीटों को पंखा पंखों से पानी बहता है? तो वैक्स यानी कि मोम के कारण, मोम के उपस्थिति के कारण पक्षियों और कीटों के पंखों से पानी बहता है। अगला क्वेश्चन है, सभी एसिड के लिए एक उभयनिष्ठ तत्व जो होती है सो कौन होती है? तो सभी एसिड के लिए जो कॉमन एलिमेंट जो होती है सो हाइड्रोजन होती है। तो ऑप्शन नंबर ये इसका सही आंसर होगा। प्रक्रिया जिसके माध्यम से पौधे प्रजनन करते हैं उसे क्या कहते हैं, उस प्रक्रिया को क्या कहते हैं? तो पौधे जिस प्रक्रिया के माध्यम से प्रजनन करता है उसे हम लोग परागण प्रक्रिया कहते हैं। अगला क्वेश्चन है, वयस्क बिल्ली के कुल कितने दांत होते हैं? तो अडल्ट कैट जो होती है उसका तीस दांत होती है। निम्नलिखित में से कौन सा सबसे सबसे शक्तिशाली अम्ल है? स्ट्रॉन्गेस्ट एसिड पूछे तो C H three C double O H strongest acid है। निम्नलिखित में से कौन सही ढंग से मेल नहीं खाता है? तो मेलेसस जो है सो मध्य कान की हड्डी है, तो यह बिल्कुल सही है। लुनाते जो है सो कार्पल बोन है, तो ये भी बिल्कुल सही है, ये भी बिल्कुल सही है। मैक्सिला जो है सो एक कैनियर हड्डी है, नहीं ये जबड़े वाला हड्डी है, मैक्सिला जो है जबड़े वाला हड्डी है। तो ऑप्शन नंबर बी जो है सो इसका आंसर होगा, क्योंकि यही मेल नहीं खाता है। अगला क्वेश्चन है, हाइपरमेट्रोपिया लंबी दृष्टि दोष, लंबी दृष्टि दोष यानी कि दूर दृष्टि दोष को इसका उपयोग करके ठीक किया जाता है। तो हाइपरमेट्रोपिया जो होती है, दूर दृष्टि दोष का रोग जिसको होता है उसे क्या कहते हैं हम लोग? उत्तल लेंस से इसका निवारण करते हैं। और अगर क्वेश्चन पूछेगा कि निकट दृष्टि दोष का निवारण किससे करते हैं, तो अवतल लेंस का प्रयोग करके करते हैं, लेकिन दूर दृष्टि दोष का निवारण पूछे तो उत्तल लेंस का प्रयोग करके करते हैं। अगला क्वेश्चन है, क्रिया प्रतिक्रिया का नियम जो है सो न्यूटन के किस नियम को पर, परिभाषित करता है? तो क्रिया प्रतिक्रिया का नियम जो है सो न्यूटन का तीसरे नियम का परिभाषित करती है। तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर होगा। पदार्थ जो एक खाद्य संरक्षक के रूप में किया जाता है उस क्या वो कौन सा पदार्थ है? क्वेश्चन पूछा जाएगा एक खाद्य संरक्षण के रूप में उपयोग किया जाता है वह पदार्थ का नाम बताएं। तो बेंजोइक जो होती है, बेंजोइक एसिड जो सोडियम बेंजोइक एसिड के सोडियम लवण जो होती है उसे खाद्य संरक्षक के रूप में प्रयोग किया जाता है। अगला क्वेश्चन है, अलग अलग धातुओं को दो टुकड़े जब पूरी तरह से पानी में डूब जाते हैं तब समान उत्थान का अनुभव करते हैं। तो जब अलग अलग धातुओं का दो टुकड़े जब पानी में डूब जाता है तब समान उत्थान का अनुभव करते हैं, तो क्यों करते हैं? दोनों टुकड़ों में बराबर मात्रा है इसलिए समान उत्थान का उत्थान का अनुभव करते हैं। तो ऑप्शन नंबर सी के साथ इसका आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, टिश्यू कल्चर की अवधारणा किसके द्वारा शुरुआत की गई थी? तो टिश्यू कल्चर की अवधारणा जो है सो हैबरलैंड के द्वारा शुरुआत की गई थी। मानव शरीर में यह पर्याप्त रक्त की आपूर्ति को संदर्भित किया जाता है। तो मानव शरीर में अपर्याप्त रक्त की आपूर्ति को संदर्भित जो किया जाता है सो किसके से किया जाता है? तो तो ऐसे आइसेमिया से संदर्भित किया जाता है, यानी कि रेफर जो किया जाता है सो आइसेमिया से। तो ऑप्शन नंबर ये इसका सही आंसर होगा। तो क्वेश्चन पूछेगा मानव शरीर में मानव शरीर में जो होती है अप्रा अपर्याप्त रक्त या पर्याप्त रक्त जो होती है आपूर्ति को संदर्भित जो करता है, रेफर जो करती है किससे करती है? आइसेमिया से करती है। इंसु Insufficient blood supply in human body is referred. तो रेफर्ड जो होती है ना, रेफर जो करती है से किससे करती है? आइसेमिया से करती है। अगला क्वेश्चन है, शराब पानी की तुलना में अधिक अस्थिर होती है क्योंकि? तो शराब पानी के तुलना में अधिक या अस्थिर होती है क्योंकि क्योंकि इसका क्वथनांक जो होती है, क्योंकि इसका क्वथनांक पानी की तुलना में कम होती है। तो ऑप्शन नंबर ये इसका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, सबसे अधिक अधिक आघातवर्धनीय धातु कौन सी है? तो सबसे अधिक which is the most malleable, यानी कि सबसे सबसे अधिक किसके सबसे किसको अधिक मतलब ताना जा सकता है? तो सबसे अधिक आघातवर्धनीय धातु जो होती है सो कौन सी होती है? तो गोल्ड होती है। तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, मानव रक्त का पीएच मान कितना होता है? तो मानव रक्त का पीएच मान जो होती है सो सेवन पॉइंट थर्टी फाइव से सेवन पॉइंट फोर फाइव के बीच होती है। तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर होगी। निम्नलिखित में से किस तत्व में सबसे कम गलांक होता है? तो सबसे कम गलांक जो होती है सो ऑक्सीजन तत्व में होती है। तो ऑप्शन नंबर ये इसका सही आंसर होगा। पीछे से आने वाली वस्तुओं को देखने के लिए वाहन में कौन सा दर्पण का उपयोग करते हैं? तो पीछे से कोई भी ड्राइवर जो होता है।
पीछे से आने वाले वस्तु को देखता है सो किसके सहायता से देखता है? उसका जो साइड मिरर लगा रहता है सो उत्तल दर्पण का बना रहता है। तो ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगर क्वेश्चन पूछेगा कि ड्राइवर के सामने देखने वाला कौन सा होता है तो अवतल दर्पण होता है। तो क्वेश्चन पूछेगा तो अवतल दर्पण, पीछे का देखने वाला हो जाएगा तो उत्तल दर्पण। तो डी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, किस स्पेस एजेंसी ने पहले निकटवर्ती सुपर अर्थ की खोज की है? तो किस स्पेस एजेंसी एजेंसी ने पहले निकटवर्ती सुपर अर्थ की खोज की है? तो सुपर अर्थ की जो खोज की है सो एजेंसी का नाम है national aeronautics and space administration. तो ऑप्शन नंबर ए के साथ इसका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, पदार्थ की पांचवी अवस्था क्या है? तो पदार्थ का जो पांचवी अवस्था है सो बोस आइंस्टीन है। तो ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, जब दूध को चर्नेट किया जाता है तो क्रीम इससे किस कारण से अलग हो जाती है? तो जब दूध को when milk is churned, जब दूध को चर्नेट किया जाता है तो क्रीम इससे किसके कारण से अलग हो जाती है? तो क्रीम जो अलग होती है वो आप केंद्र बल के कारण से अलग होती है। तो ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर होगा। When milk is churned churned the cream is separate from is due to. तो जब मिल्क को चर्नेट किया जाता है तो क्रीम जो से अलग हो जाती है, किसके कारण से अलग होती है? अब केंद्र बल के यानी कि सेंट यानी कि सेंट्रीफ्यूगल फोर्स के कारण अलग हो जाती है। अगला क्वेश्चन है, किस अम्ल को रसायनों का राजा कहा जाता है? तो किस अम्ल को रसायनों का राजा कहा जाता है? तो H two S O four अम्ल को रसायनों का राजा कहा जाता है। तो ऑप्शन नंबर बीस का सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, प्राकृतिक रूप से पाए जाने वाले धातु का धातु को यौगिक कहा जाता है। तो प्राकृतिक प्राकृतिक रूप से पाए जाने वाले धातु को यौगिक कहा जाता है तो किसको कहा जाता है? तो खनिज को। प्राकृतिक रूप से पाए जाने वाले धातु को यौगिक धातु को यौगिक जो है से खनिज के नाम से जाना जाता है। तो खनिज इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, थ्री डी फिल्म देखने के लिए उपयोग किए जाने वाला स्पेक्ट्रम जो है से क्या है? तो थ्री डी फिल्म देखने के लिए उपयोग किए जाने वाला स्पेक्ट्रम में क्या होती है? तो पोलराइड होती है, अवतल लेंस होती है, उत्तल लेंस होती है। तो थ्री डी फिल्म देखने के लिए उपयोग किए जाने वाला स्पेक्ट्रम जो है सो पोलोराइड है। तो ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसका उपयोग सफ़ेद प्रकाश को विभिन्न रंगों में विभाजित करने के लिए किया जाता है?
तो सफ़ेद प्रकाश को विभिन्न रंगों में विभाजित करने के लिए किसका उपयोग किया जाता है? तो प्रिज्म का उपयोग किया जाता है। तो ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, कटियन का गठन किसके द्वारा होता है? तो फॉर्मेशन ऑफ कटियन अकर्स जो होती है सो किसके द्वारा होती है? तो इलेक्ट्रॉन का किसके द्वारा होती है? इलेक्ट्रॉन का लॉस के द्वारा, तो लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन, तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा इसका सही आंसर। अगला क्वेश्चन है, शरीर में कट या कट या घाव के बाद खून किसके माध्यम से होकर जाता है? तो शरीर में जब कट होती है, शरीर में कट या घाव के बाद जो होती है खून जो से किसके माध्यम से होकर जाती है? तो होकर जो माध्यम से जाती है सो प्लेटलेट्स से होकर जाती है, यानी कि ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर होगा। तो पूछा जाएगा आफ्टर वाउंड और cut in your body blood blood coagulates through, तो ब्लड जो से जमती से प्लेटलेट्स के माध्यम से क्या करती है? प्लेटलेट्स जो से क्या करती है? रक्त को जमने में वो सपोर्ट करती है। अगला क्वेश्चन है, एक पुआल डैश एक पुआल रंग का चिपचिपा तरल पदार्थ है जिसमें लगभग पचपन प्रतिशत रक्त होता है। तो प्लाज्मा जो है से एक पुआल रंग का है। प्लाज्मा जो कैसा है? एक प्रकार का प्लाज्मा पूछेगा इस स्ट्रॉ कलर जो है, स्ट्रॉ कलर जो है से कौन सा है? तो प्लाज्मा है। तो ऑप्शन नंबर ये इसका सही आंसर होगा। प्लाज्मा एक पुआल रंग का चिपचिपा तरल पदार्थ है जिसमें लगभग पचपन प्रतिशत रक्त होता है। तो ऑप्शन नंबर ये इसका सही है। एक खाद्य श्रृंखला में पौधों द्वारा उपयोग किए जाने वाली सौर ऊर्जा केवल प्राप्त जो होता है सो किससे होता है, कितना प्रतिशत होता है? तो एक खाद्य श्रृंखला में जो होती है ना इन या फूड चेन, तो एक खाद्य श्रृंखला में पौधों द्वारा उपयोग किए जाने वाले सौर ऊर्जा जो सौर ऊर्जा कहाँ से प्राप्त करती है? तो ग्रीन पौधों द्वारा, यानी कि पौधों द्वारा जो ऊर्जा प्राप्त करती है, सूर्य सूर्य जो प्राप्त करती है ना, सूर्य पौधों किससे प्राप्त करती है? सूर्य द्वारा प्राप्त करती है। तो इसीलिए बोला जा रहा है पौधों द्वारा उपयोग किए जाने वाली सूर्य ऊर्जा केवल कितना होती है? दस परसेंट होती है कि एक परसेंट होती है? तो ये खाद्य श्रृंखला में पौधों द्वारा उपयोग किए जाने किए जाने वाले सौर ऊर्जा जो होती है सो एक परसेंट होती है। तो ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर होगा। जब एक वाष्प दबाव वायुमंडलीय दाब के बराबर आता है तो एक तरल का क्या होता है? जब एक वाष्प दबाव वायुमंडलीय दाब का बराबर आता है तो what happens to liquid, एक तरल को क्या होता है? When the vapour pressure equal to the atmosphere atmospheric pressure, यानी कि बोलता है कि जब एक वाष्प दबाव वायुमंडलीय दाब के बराबर आ जाता है तो एक तरल का क्या होता है? तो एक तरल का तरल उबलने लगता है। तो तरल जो होती है सो तरल उबलने लगती है। तो क्वेश्चन पूछा जाता है जब एक वाष्प, वाष्प होती है, जब एक वाष्प दबाव वायुमंडलीय दबाव के बराबर आ जाता है तब तरल जो से क्या होती है, उबलने लगती है। अगला क्वेश्चन है the father of ecology, ecology का पिता जो है से कौन है? तो इकोलॉजी का पिता हम लोग किसे जानते हैं? तो अर्नेस्ट हेकल को जानते हैं। तो ऑप्शन नंबर ये इसका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है आवर्त सारणी का लंबा रूप तत्वों के गुणों पर आधारित है। तो आवर्त सारणी का लंबा रूप तत्वों का गुणों पर जो आधारित है सो परमाणु का आकार पर आधारित है। तो ऑप्शन नंबर ये इसका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है एक लड़का अचानक आता है और एक गोलाकार घूमती मेज पर बैठता है तो क्या संरक्षित रहेगा? तो जब एक लड़का अचानक आता है और एक गोलाकार घूमती हुई मेज पर बैठा जाता है तो उसमें से संरक्षित क्या रहती है? तो कोणीय संवेग वहाँ पे संरक्षित रहती है। तो ऑप्शन नंबर ये इसका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है निम्नलिखित में से कौन सा एक प्रदूषण संकेत संयंत्र है? तो प्रदूषण संकेत संयंत्र जो है सो कौन है? लाइकन है। तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है रक्त समूह की खोज किसने की थी? तो रक्त समूह का खोज लैंडस्टीनर ने की थी। तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही है। अगला क्वेश्चन है निम्नलिखित में से कौन सा हार्मोन गैसीय रूप में जाना जाता है? तो एथिलीन हार्मोन को गैसीय रूप में जाना जाता है। मनुष्य द्वारा साउंड की सामान्य और अधिकतम जो होती है, अधिकतम कैपेसिटी जो होती है सुनने की सीमा वो कितना होती है? तो 60 से 80 डेसिमल होती है। तो ऑप्शन नंबर बीस का सही आंसर होगी। किस प्रकार का रोगजनक जलजनित रोग हेपेटाइटिस ए का कारण बनता है? तो किस प्रकार का रोग ज, रोगजनक जलजनित रोग जो है हेपेटाइटिस ए का कारण बनता है? तो किस प्रकार की रोग है वो रोग जो है बैक्टीरियल, यानी कि बैक्टीरियल रोग, रोग जो है किस प्रकार के रोगजनक जलजनित रोग हेपेटाइटिस ए का कारण बनती है? तो बैक्टीरिया बनती है। अगला क्वेश्चन है बैक्टीरिया रोग बनती है। रॉकेट संरक्षण के नियम पर कार्य करती है। तो रॉकेट संरक्षण के नियम पर क्या कार्य करती है? रेखीय संवेग करती है। तो ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर हो गया। रॉकेट संरक्षण का किस सिद्धांत पर कार्य करती है? रेखीय संवेग के सिद्धांत पर कार्य करती है। बल को किसके आधार पर परिभाषित किया जा सकता है? तो बल को, बल को न्यूटन की गति का पहला नियम पर परिभाषित किया जा सकता है, क्योंकि किसी भी चीज़ को बल लगाते हैं तभी एक दूसरे, जब किसी भी वस्तु को जब बल नहीं लगाया जाता तब एक जगह से दूसरे जगह नहीं होती है। तो बल को किसके आधार पर परिभाषित किया जा सकता है? तो न्यूटन की गति का पहला नियम पर हम लोग परिभाषित कर, कर सकते हैं।
अगला क्वेश्चन है, मांसपेशियों को हड्डी से जोड़ा जाता है संयोजी ऊतक जिसे कहा जाता है। तो मांसपेशियों को जो हड्डी से जोड़ता है उसे हम लोग टेंडन कहते हैं। तो ऑप्शन नंबर ये इसका सही है। और हड्डी को हड्डियों से जोड़ना लिगामेंट कहलाता है। हड्डी को हड्डी से जोड़ना लिगामेंट कहलाता है। मैग्नीशियम ऑक्साइड पाउडर के गठन में ऑक्सीजन का इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन जो होती है सो स्थानांतरित जो होती है सो कितना ट्रांसफर होती है। तो मैग्नीशियम ऑक्साइड पाउडर के गठन में ऑक्सीजन का इलेक्ट्रॉन जो ट्रांसफर जो होती है सो कितना होती है, टू इलेक्ट्रॉन की ट्रांसफर होती है। तो ऑप्शन नंबर ये इसका सही है। Which blood group is universal donor, तो यूनिवर्सल डोनर कौन सी है? तो ब्लड ग्रुप होती है, ये होती है, बी होती है, ये भी होती है, यो होती है। तो ये माइनस जो है यूनिवर्सल डोनर के नाम से जाना जाता है, क्योंकि यो माइनस जो है सो हर कोई व्यक्ति का ब्लड जो से दे सकती है, यानी किसी भी व्यक्ति को ब्लड दे सकता है। जिस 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 भी पर्सन के पास यो नेगेटिव ब्लड ग्रुप है वो किसी भी व्यक्ति को ब्लड दान कर सकता है। अगला क्वेश्चन है, जब इसे रखा जाता है तो एक सेल की मात्रा बढ़ जाती है। जब इसे रखा जाता है तो एक सेल की मात्रा बढ़ जाती है, तो क्या है? तो हाइपो हाइपोटोनिक समाधान, हाइपोटोनिक संविधान इसे रखा जाता है तो एक सेल की मात्रा बढ़ जाती है। तो ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर होगा। तो पूछा जाएगा हाइपोटोनिक समाधान को रखने पर क्या हो जाती है, एक सेल की मात्रा बढ़ जाती है। तो ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, आर एच फैक्टर रेफर्स करती है। तो आर एच फैक्टर जो से किसमें खोजा गया था? रिसस के, रिसस के बंदर में खोजा गया था। तो ऑप्शन नंबर ये इसका सही है। अगला क्वेश्चन है, निरपेक्ष शून्य वह तापमान होता है जहां सभी गैसों की हो, होने की उम्मीद होती है। तो निरपेक्ष निरपेक्ष शून्य वह तापमान होती है जहां सभी गैसों के सभी गैसों की शून्य मात्रा होने की उम्मीद होती है। तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर होगा। तो निरपेक्ष शून्य वह तापमान होता है जहां सभी गैसों के शून्य मात्रा होने की उम्मीद रखता है। भौतिक मात्रा रेडियोधर्मी की इकाई क्या है? तो भौतिक मात्रा रेडियोधर्मी की इकाई जो है सो बेक बेक्वेरल है। तो ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, इको किसके कारण उत्पन्न होती है? तो echo is produced due to, तो इको किसके कारण से उत्पन्न होती है? तो साउंड के यानी कि रिफ्रैक्शन ऑफ साउंड, ध्वनि के अपवर्तन के माध्यम से या ध्वनि के परिवर्तन के माध्यम से। तो रिफ्लेक्शन रिफ्लेक्शन ऑफ साउंड जो होती है, साउंड साउंड के परावर्तन के माध्यम से इको उत्पन्न होता है। अगला क्वेश्चन है, शराबी किण्वन के बारे में कार्रवाई द्वारा लगाया जाता है। तो अल्को अल्कोही अल्कोहिल कोहलिक फॉर्मेशन जो होती है, alcoholic formation is brought about by the action. तो शराबी किण्वन की जब होती है तो उसके द्वारा क्या उत्पन्न होती है, तब खमीर उत्पन्न होती है। शराबी किण्वन के बारे में कार्यवाही जो किया जाता है सो दोबारा लगाया जाती है तो खमीर वहाँ रिएक्शन में जो करती है सो खमीर के साथ किया जाता है, तब क्या उत्पन्न होती है, किण्वन उत्पन्न होती है। तो ऑप्शन नंबर ये इसका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है एन टू यानी कि नाइट्रोजन में कितने आयन जोड़ी इलेक्ट्रॉन मौजूद है? तो नाइट्रोजन में से क्या कितने जोड़ी इलेक्ट्रॉन मौजूद है? तो नाइट्रोजन में दो जोड़ी दो जोड़ी इलेक्ट्रॉन मौजूद है। जैसे कि जोड़ी में पूछ रहा है नाइट्रोजन में कितने जोड़ी, तो नाइट्रोजन में दो जोड़ी इलेक्ट्रॉन जो है मौजूद है। अगला क्वेश्चन है मानव शरीर में सबसे लंबी मांसपेशियाँ का नाम बताइए। तो मानव शरीर में सबसे लंबी मांसपेशियाँ जो है सो सार्टोरियस मांसपेशी है। तो ऑप्शन नंबर ये इसका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है चेचक के खिलाफ टीकाकरण की शुरुआत के लिए क्या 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 किया गया था? तो चेचक के खिलाफ टीकाकरण का शुरुआत जो किया गया था सो कमजोर कीटाणु किया गया था। चेचक के खिलाफ टीकाकरण की शुरुआत शुरुआत के जो किया गया था शुरुआत के किया गया था वह कमजोर कीटाणु के किया गया था। तो the vaccination against smallpox involves the introduction of, तो इंट्रोडक्शन ऑफ चेचक के खिलाफ जो टीकाकरण का शुरुआत जो किया था सो कमजोर कीटाणुओं के लिए किया गया था। सबसे पहले कमजोर कीटाणुओं से ही शुरू किया था। तो ऑप्शन नंबर बीस का सही आंसर होगा। तो क्वेश्चन पूछा जाएगा कि चेचक के खिलाफ टीकाकरण की शुरुआत के शुरुआत जो किया शुरुआत के किया गया था तो कमजोर कीटाणुओं के किया गया था। तो ऑप्शन नंबर बीस का सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है ध्वनि की साउंड की निम्नलिखित में से कौन सा गुण वायु के तापमान में परिवर्तन से प्रभावित होता है? तो साउंड का गुण जो होती है सो वायु के तापमान में परिवर्तन से जो प्रभावित होता है वो आवृत्ति होता है, फ्रीक्वेंसी होती है। तो ऑप्शन नंबर ये इसका सही आंसर होगा। उस स्रोत का नाम बताइए, उस सोर्स का नाम बताइए जिसे से एस्पिरिन का उत्पादन होती है। तो एस्पिरिन का उत्पादन किससे होती है? तो विलो की छाल से होती है। तो ऑप्शन नंबर ये इसका सही आंसर होगा।
निम्नलिखित में से कौन सी बीमारी आमतौर पर हवा से फैलती है? तो वो कौन सा बीमारी है जो हवा से वो फैलती है? तो ट्यूबरकुलोसिस बीमारी हवा से फैलती है। स्टील से बनी हुई सुई पानी में तैरती है, अगर इसे क्षैतिज रूप से रखा जाता है तो क्यों तैरती है? तो अगर इसे क्षैतिज रूप में रखा जाता है तो स्टील से बनी सुई पानी में तैरता है क्योंकि पृष्ठ पृष्ठ तनाव के कारण जो होती है सुई। अगर पूछेगा क्वेश्चन कि सुई पानी में तैरती है तो किसके कारण से तैरती है, तो पृष्ठ तनाव के कारण तैरती है। कार्बन टेट्राक्लोराइड में कोई द्विध्रुवीय क्षण क्यों नहीं होता है? तो टेट्राक्लोराइड क्लोराइड में कोई द्विध्रुवीय क्षण जो से क्यों नहीं होती है? तो नियमित टेट्राहेड्रल संरचना के कारण, नियमित टेट्रा टेट्राहेड्रल संरचना के कारण इसमें कोई द्विध्रुवीय क्षण नहीं होता है। तो ऑप्शन नंबर बीस का सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, सोनोग्राफी में प्रयुक्त तरंगे है। तो सोनोग्राफी में प्रयुक्त तरंगे जो है सो, सो अल्ट्रासोनिक तरंगे है। तो ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, एक पेरेन्काइमा सेल जो अगेस्टिक पदार्थ का स्टोर करता है उस उसे निम्न रूप में जाना जाता है। तो एक पैरेन्काइमा सेल जो अगेस्टिक पदार्थ को स्टोर करता है उसे किस नाम से जाना जाता है? तो इडियोब्लास्ट के नाम से उसे जाना जाता है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट का उपयोग नहीं है? तो सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट का उपयोग नहीं है सो पानी की कठोरता को दूर करने के लिए नहीं है। देखो यहाँ पे देखना है, हम लोग को समझना है, क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में कौन सा सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट का उपयोग नहीं है। तो बेकिंग सोडा बनाने के लिए हम लोग सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट का प्रयोग करते हैं, यानी कि फायर एक्सटिंग्विशर जो होती है, अग्नि अग्निशामक यंत्र जो होती है, फायर एक्सटिंग्विशर जो होती है, उसमें हम लोग अग्नि नाश अग्निनाशक जो यंत्र होता है उसमें प्रयोग करते हैं। एंड टैक्स अमलनाशक होता है, अमलनाशक में वो हम लोग उसको उसका प्रयोग करते हैं। एंटासिड्स जो होती है ना, एंटासिड्स, तो एंटासिड्स में हम लोग सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट का उपयोग करते हैं, लेकिन पानी की कठोरता को दूर करने के लिए सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट का उपयोग नहीं करते हैं। तो ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, पानी का पीएच मान कितना होती है? तो पानी का पीएच मान सात होती है, तो ऑप्शन नंबर सेवन इसका, तो ऑप्शन नंबर ये इसका सही है।
वायु में कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा बढ़ने से वायुमंडल के गर्म होने को भी कहा जाता है। तो जब वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा बढ़ जाती है तो वायुमंडल के गर्म गर्म हो, होने को भी क्या कहा जाता है? तो उसे ग्रीन हाउस प्रभाव कहा जाता है। जब वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा बढ़ जाती है तो वायुमंडल के गर्म होने को ग्रीन हाउस प्रभाव कहा जाता है। तो ऑप्शन नंबर ये इसका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, एक समान गति वाला एक शरीर जो गति बढ़ता है, जो गति बढ़ता है तो एक समान गति वाला एक शरीर जो गति बढ़ता है तो गति उसे बढ़ाई जा सकती है, गति बढ़ाई जा सकती, घटाई नहीं जा सकती, यानी कि इसका गति जो है उसे बढ़ाई जा सकती है। तो ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, किसी वस्तु पर कार्य करने वाला बाहरी बल, तो किसी भी वस्तु पर कार्य करने वाला बाहरी बल जो होती है सो संतुलित हो सकता है या नहीं भी हो सकता है। तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है, शुद्ध तत्व कौन सा है? तो शुद्ध तत्व जो होती है प्योर एलिमेंट जो है सो प्योर एलिमेंट सोडियम है, तो सोडियम इसका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, किसी ग्रह पर गुरुत्वाकर्षण के कारण त्वरण डैश के साथ घट जाता है। तो किसी ग्रह पर गुरुत्वाकर्षण के कारण त्वरण, त्वरण जो है सो ग्रह की सतह से ऊंचाई में वृद्धि के साथ घट जाती है। तो क्वेश्चन पूछेगा किसी ग्रह पर, किसी ग्रह पर गुरुत्वाकर्षण के कारण त्वरण जो है सो ग्रह की सतह से, ग्रह की सतह से ऊंचाई में वृद्धि, तो ग्रह जब नीचे से ऊपर की ओर जाती है ऊंचाई में वृद्धि होती है तो त्वरण के साथ जो है से घट जाती है। तो क्वेश्चन पूछ जाए, पूछ लिया जाएगा कि ग्रह, किसी ग्रह पर, किसी ग्रह पर गुरुत्वाकर्षण के कारण त्वरण जो है से ऊंचाई के साथ साथ यानी कि ग्रह की सतह से ऊंचाई के साथ साथ घटती है। तो ऑप्शन नंबर इसका क्या होगा, डी के साथ चले जाएगा। अगला क्वेश्चन है, जीवित जीवों की मूल संरचनात्मक और कार्यक्रम, कार्यात्मक इकाई जो है क्या है? तो जीवित जीव, the basis structure and functional unit of living organism is, तो जीवित जीवों का मूल संरचनात्मक और कार्यात्मक इकाई जो है सो सेल है। तो इसका ऑप्शन नंबर जो है से ये सही होगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन यू निम्नलिखित में से कौन ओम्स लॉ का सही ढंग से लागू है? तो ओम्स ओम्स लॉ जो होती है, ओम का नियम जो होती है सो सही ढंग से लागू किसमें होती है? सुपर कंडक्टर में होती है या कंडक्टर में होती है। तो ओम्स लॉ सही रूप से जो लागू होती है सो कंडक्टर में होती है। तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर होगा।
अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसका साउंड के वेग पर कोई प्रभाव नहीं पड़ती है? तो निम्नलिखित में से किसका ध्वनि के वेग पर कोई प्रभाव नहीं पड़ती है? तो दबाव के ध्वनि के वेग पर कोई प्रभाव नहीं पड़ती है। तो ऑप्शन नंबर, ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगी? ये हो जाएगी। तो ऑप्शन नंबर ये इसका सही है। अगला क्वेश्चन है, प्राकृतिक रूप से पाए जाने वाले धातु को यौगिक कहा जाता है। तो प्राकृतिक रूप से पाए जाने वाले धातु को यौगिक जो है उसे क्या कहा जाता है? तो उसे जो कहा जाता है सो खनिज कहा जाता है। तो ऑप्शन नंबर डी इसका सही होगा। तो क्वेश्चन पूछा जाएगा, प्राकृतिक रूप से पाए जाने वाले धातु को यौगिक को हम लोग खनिज कहते हैं। तो ऑप्शन नंबर डी इसका सही हो जाएगा। फोटो, फोटो रेस्पिरेशन का सबस्ट्रेट क्या है? तो फोटो रेस्पिरेशन का सबस्ट्रेट जो है सो पायरुविक एसिड है। तो ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किसको निषेचक के रूप में इस्तेमाल किया जाता है? Which of the following can be used या अनसेप्टिक। तो अनसेप्टिक जो होती है तो अनसेप्टिक के रूप में यानी कि निषेचक के रूप में इस्तेमाल किया जाता है, से किसे किया जाता है? तो एन टू ओ को किया जाता है। तो ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, इलेक्ट्रिक करंट को मापने के लिए निम्नलिखित में से किस उपकरण का उपयोग करते हैं? तो इलेक्ट्रिक करंट को मापने के लिए हम लोग या मीटर का उपयोग करते हैं। तो ऑप्शन नंबर ये इसका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, सौर ऊर्जा का अधिकतम निर्धारण किसके द्वारा किया जाता है? तो सौर ऊर्जा का अधिकतम निर्धारण जो किया जाता है सो हरे पौधों के द्वारा किया जाता है। तो ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर होगा। जब कार्य वस्तु पर किया जाता है तब क्या होता है? जब कार्य वस्तु पर किया जाता है तो इसे से ऊर्जा मिलती है। तो ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर होगा। तो जब कार्य किसी वस्तु पर किया जाता है तो उसे ऊर्जा प्राप्त होता है। विराम पर एक वस्तु रखती है, तो विराम पर एक वस्तु रखती है तो क्या रहती? गतिज ऊर्जा में रहती है, स्थिति ऊर्जा में रहती है, संवेग ऊर्जा में। तो विराम पर जब कोई बॉडी, जब कोई बॉडी यानी कि यह बॉडी एट रेस्ट में पोसेसेस यानी कि विराम पर एक वस्तु रखती है तो उसमें कौन सी ऊर्जा रहती है? स्थितिज ऊर्जा होती है, पोटेंशियल एनर्जी होती है। तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, एक प्रणाली जो परिवेश के साथ ऊर्जा का आदान प्रदान कर सकती है लेकिन कोई बात नहीं है। एक प्रणाली जो परिवेश के साथ ऊर्जा का आदान प्रदान कर सकती है लेकिन कोई बात नहीं है तो उसे हम लोग क्या कहते हैं?
तो उसे हम लोग एक बंद प्रणाली कहते हैं, एक क्लोज्ड सिस्टम कहते हैं। तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, हवा की मदद से अनाज को चैप और घास से अलग करने की प्रक्रिया को क्या कहता कहा जाता है? तो हवा की मदद से अनाज को चैप और घास से अलग करने की प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? तो अलग की प्रक्रिया करने को हम लोग सूप कहा जाता है। तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एक कोलाइड नहीं है? तो कोलाइड जो है क्लोरोफिल नहीं नहीं है, धुआं जो से एक प्रकार की कोलाइड है, रूबी कांच जो से कोलाइड है, मिल्क जो से कोलाइड है। तो ऑप्शन नंबर ये इसका सही आंसर होगा। निम्नलिखित में से कौन सा एक ऊर्जा का अपारंपरिक सोर्स नहीं है? तो अपारंपरिक सोर्स जो है यानी कि non conventional source of energy वो कौन सा नहीं है? तो कौन सा है non conventional source of energy जो है सो कौन सा नहीं है? तो हो जाएगा प्राकृतिक गैस हो जाएगी। तो क्वेश्चन पूछा जाएगा कि निम्नलिखित में कौन सा एक ऊर्जा का या पारंपरिक स्रोत नहीं है? तो आप पारंपरिक स्रोत जो से प्राकृतिक गैस नहीं है, बाकी बात सौर ऊर्जा है, पवन ऊर्जा है, ज्वारीय शक्ति है। तो ऑप्शन नंबर बी के साथ इसका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एक ऊर्जा का अपारंपरिक स्रोत नहीं है? तो वही प्राकृतिक गैस जो से नहीं है। सेब में कौन सा अम्ल मौजूद होता है? तो सेब में कौन सा अम्ल मौजूद होता है? तो सेब में मेलिक एसिड पाया जाता है। तो क्वेश्चन पूछेगा सेब में कौन सा अम्ल मौजूद होता है? तो सेब में मेलिक एसिड पाया जाता है। अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन क्या बोल रहा है? स्वचालित वाहनों में हाइड्रोलिक ब्रेक आधारित है। तो स्वचालित वाहनों में हाइड्रोक्लोरिक ब्रेक होती है। जितना भी हाइड्रोलिक हाइड्रोक्लोरिक पर आधारित आएगा सब पास्कल के नियम पर आधारित होगा। तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर होगा। जलवाष्प में संग्रहित ऊष्मा है। तो ही, तो heat stored in water vapour. तो जल वाष्प में कौन सा ऊष्मा संग्रहित है? तो जल वाष्प में गुप्त ऊष्मा संग्रहित है। तो ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, विद्युत चालकता की इकाई क्या है? तो विद्युत चालकता का इकाई जो है सो मोहे है। तो ऑप्शन नंबर बी बी इसका, ऑप्शन नंबर सी इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस गैस में कमरे के तापमान पर पानी में उच्चतम सील उच्चतम घुलनशील होती है? तो अमोनिया गैस में कमरे के तापमान पर पानी में उच्चतम यानी कि पानी में उच्चतम घुलनशील होती है। तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही है। किस, किसी भी अच्छी तरह से परिभाषित क्षेत्र में कुल परस्पर क्रिया और जानवरों और पौधों के रूप में जाना जाता है। किसी भी अच्छी तरह से परिभाषित क्षेत्र में कुल परस्पर क्रिया और जानवरों और पौधों के रूप में जाना जाता है, सो क्या जाना जाता है? यानी कि उसे समुदाय के नाम से जाना जाता है। तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर होगा। चलती ट्रेन में एक यात्री पाँच रुपये का सिक्का उछालता है। यदि सिक्का उसके पीछे गिरता है तो ट्रेन को सामान के साथ चलना चाहिए। तो क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि जब कोई व्यक्ति चलती हुई ट्रेन में सिक्का ऊपर उछालता है तो यदि सिक्का उसके पीछे गिरता है तो ट्रेन के किसके सामान के साथ चलना चाहिए? तो त्वरण के सामान के साथ चलना चाहिए। तो ऑप्शन नंबर ये इसका सही आंसर होगा। निम्नलिखित में से कौन सा देश सबसे पहले चंद्रमा के डार्क साइड में पहुँचा है? तो चंद्रमा का डार्क साइड में जो पहुँचा है सो चीन पहुँचा है। तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, चंद्रमा पर एक पेंडुलम की समय अवधि क्या है? तो चंद्रमा पर एक पेंडुलम की समय अवधि जो है सो बढ़ती जाती है, यानी कि बढ़ जाती है। तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसे सेल का पावर प्लांट भी कहा जाता है? तो सेल का पावर प्लांट माइटोकॉन्ड्रिया को कहा जाता है। तो ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर होगा। और राइबोसोम को क्या कहता है? यानी प्रोटीन का फैक्ट्री जो है सो राइबोसोम की कहा जाता है। राइबोसोम को प्रोटीन की फैक्ट्री कहा जाता है और लाइसोसोम को आत्मघात की थैली कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, एक पतली नली में तरल किस कारण से ऊपर चढ़ता है? तो एक पतली नल में, एक पतली नली में तरल जो है से किसके कारण से ऊपर चढ़ता है? तो त्रिज्या का कम मान के कारण ऊपर चढ़ता है। तो ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, नींद ना आने वाली बीमारी किससे फैलती है? तो नींद ना आने वाली बीमारी जो होती है सो T S C T S C fly एक तितली होती है, मक्खी होती है, उसी से फैलती है। अगला क्वेश्चन है, ऑक्सीजन और ओजोन है। तो ऑक्सीजन और ओजोन जो से क्या है? तो एलोट्रॉप्स है। तो ऑप्शन नंबर ये इसका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, उस प्रक्रिया का नाम बताइए जिसमें कोशिकाओं द्वारा सामग्री का अंतर्ग्रहण प्लाज्मा झिल्ली के माध्यम से किया जाता है। तो उस प्रक्रिया का नाम बताएं जिनमें कोशिकाओं द्वारा सामग्री का अंतर्ग्रहण, जो सामग्री जो खाता पीता है यानी अंदर ले जाता है, प्लाज्मा के झिल्ली के माध्यम द्वारा करता है, तो उस प्रक्रिया को हम लोग क्या कहते हैं? तो उस प्रक्रिया को हम लोग एंडोसिटोसिस कहते हैं। तो ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, ध्वनि किसे से होकर नहीं गुजर सकती है? साउंड जो है किसे से होकर नहीं गुजर सकती है? तो निर्वात से होकर नहीं गुजर सकती है, पानी से होकर गुजर सकती है, स्टील से होकर गुजर सकती है, हवा से होकर गुजर सकती है। तो ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर होगा। निम्नलिखित में से किस तत्व में सबसे पहले आयनीकरण एंथैल्पी है? तो कौन सा तत्व है जिनमें जिनमें से सबसे पहले आयनीकरण आयनीकरण एंथैल्पी है? तो तत्व जो है से बेरिलियम है। बेरिलियम तत्व में सबसे पहले आयनीकरण एंथैल्पी है। तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, शहद में सबसे बड़ा प्रतिशत होता है। तो हनी में जो सबसे बड़ा प्रतिशत जो होती है सो ग्लूकोज की होती है। तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर होगा। जीन में अचानक परिवर्तन जो एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी के लिए उत्तरदायी होती है उसे किस रूप में जाना जाता है? तो एक पीढ़ी से दूसरी दूसरी पीढ़ी के लिए उत्तरदायी जो होता है उत्परिवर्तन के नाम से उसे जाना जाता है। अगला क्वेश्चन है, उटो यूट्रोफिकेशन में कमी का कारण क्या बनता है? तो उट्रो यूट्रोफिकेशन में कमी का कारण क्या बनता है? तो यूट्रोफिकेशन में कमी के कारण जो होती है घुलित हाइड्रोजन बनता है, घुलित लवण बनता है, घुलित ऑक्सीजन बनता है। तो जितना भी हो जाए इसमें पूछा जा रहा है कि यूट्रोफिकेशन में कमी के कारण क्या बनती है। तो यूट्रोफिकेशन में जब किस चीज़ का कमी होती है तो घुलित ऑक्सीजन के कारण बनती है। तो ऑप्शन नंबर इसका क्या हो जाएगा? सी सही हो जाएगी। तो लगाएंगे सी के साथ हम लोग आंसर लगाएंगे। तो क्वेश्चन पूछेगा कि यूट्रोफिकेशन में कमी का कारण बनता है, तो यूट्रोफिकेशन में कमी का जो कारण बनता है सो घुलित ऑक्सीजन का बनता है। तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन जो था, अब हम लोग देखते हैं हंड्रेड क्वेश्चन अब हम लोग कंप्लीट कर चुके हैं। अब हम लोग चलते हैं हंड्रेड प्लस क्वेश्चन में। तो फिर हम लोग एक नंबर से शुरू करते हैं। अगला तो शुरू एक नंबर का क्वेश्चन है, यानी कि एक सौ एक नंबर का क्वेश्चन है, ऑटोट्रोफिक थैलोफाइट युक्त क्लोरोफिल को क्या कहा जाता है? तो ऑटोट्रोफिक थैलोफाइट युक्त क्लोरोफिल को क्या कहा जाता है? तो शैवाल कहा जाता है। तो ऑप्शन नंबर ए के साथ इसका आंसर चले जाएगा। अगला क्वेश्चन है, पुरानी तेल की पेंटिंग किसके कारण काली हो जाती है? तो पुरानी तेल की पेंटिंग पीबीएस के कारण काली हो जाती है। तो ऑप्शन नंबर बीस का सही है। हम गैल्वेनोमीटर की मदद से क्या पा सकते हैं? तो गैल्वेनोमीटर की मदद से हम लोग करंट पा सकते हैं। तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, वायुरेट टेस्ट द्वारा नहीं दिया जाता है। तो वायरोट टेस्ट द्वारा क्या नहीं दिया, दिया जाता है? प्रोटीन दिया जाता है, कार्बोहाइड्रेट नहीं दिया जाता है, पॉलीपेप्टाइड्स दिया जाता है, यूरिया दिया, दिया जाता है। तो ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, the genetics constituent जो होती है मैन का, सो क्या होती है? तो मैन का जो होती है सो एक्स वाई होती है, और फीमेल का जो होती है, ये मेल का हो गया, मेल का, मेल में मेल का हो गया, और फीमेल का जो हो जाएगा सो एक्स एक्स हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर इसका क्या होगा? बी सही होगा। अगला क्वेश्चन है, विद्युत बल्ब के फिलामेंट के लिए टंगस्टन का उपयोग किया जाता है क्योंकि? तो विद्युत बल्ब के फिलामेंट के लिए टंगस्टन का उपयोग करते हैं क्योंकि इसका गलांक बहुत अधिक होता है। तो ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, बिजली के कारण लगी आग को बुझाने के लिए पानी का उपयोग नहीं करना चाहिए क्योंकि? तो बिजली के कारण लगी हुई आग को बुझाने के लिए पानी का उपयोग हम लोग नहीं करते हैं क्योंकि इसमें इलेक्ट्रोक्यूशन हो सकता है। इलेक्ट्रो इलेक्ट्रोक्यूशन मतलब होता है बिजली से मृत्यु हो सकती है, इसलिए हम लोग पानी का उपयोग नहीं करना चाहिए। अगला क्वेश्चन है, काला ज्वार का वेक्टर क्या है? तो काला ज्वार का जो वेक्टर जो होती है सो रेत की मक्खी होती है, यानी कि सैंड फ्लाई होती है। तो ऑप्शन नंबर डी इसका सही होगा आंसर। अगला क्वेश्चन है, एक्वारेजिया वन रेशियो जो थ्री है तनुपात में किसका मिश्रण है? तो मिश्रण जो है सो H N O three three ratio H C L का है। तो ऑप्शन नंबर किसमें है? तो ऑप्शन नंबर बी में है या तो किसमें है? तो इसका जो मिश्रण जो होती है सो किसका किसका होती है? एच सी एल का होती है और एच एन ओ थ्री का। तो ऑप्शन नंबर ये इसका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसे इकोसिस्टम इकोसिस्टम की खोजी कहा जाता है? तो निम्नलिखित में से किसे पारिस्थितिकी तंत्र के खोजी कहा जाता है? तो पारिस्थितिकी तंत्र की खोजी जो कहा जाता है सो कवक और जीवाणु को कहा जाता है। तो ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसे पारिस्थितिकी तंत्र का खोजी कहा जाता है? तो कवक और जीवाणु को कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन एक गैर धातु खनिज नहीं है? इसमें से बोल रहा कौन सा एक गैर धातु खनिज नहीं है? तो बॉक्साइट जो है, बॉक्साइट जो है एक प्रकार क्या है, खनिज नहीं है। अभ्रक अभ्रक हो गया, ग्रेनाइट हो गया, सिलिका जो है क्या हो गया, एक प्रकार का खनिज है। अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, अशोक, इमली और मूंगा जैसे पेड़ों के पेड़ों के वनस्पति नामों में कौन शब्द कॉमन है? तो शब्द पूछेगा तो इंडिका है। तो पूछेगा अशोक, इमली या मूंगा जैसे पेड़ों के वनस्पति नामों में कौन सा शब्द कॉमन है? तो इंडिका है। अगला क्वेश्चन है, एक फर्न के स्पोरंगिया असरपति को कहा जाता है। तो एक फर्न का पौधे स्पो स्पोरंगिया असरपति जो होती है उसे क्या कहते हैं? तो सोरस कहते हैं। तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर होगा। किस धातु को अपने समय के ऑक्साइड की परत द्वारा संरक्षित की जाती है? तो वैसा कौन सा धातु है? तो एल्युमिनियम धातु है जो समय के ऑक्साइड के परत के द्वारा संरक्षित की जाती है। तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, दूसरी अवधि से संबंधित तत्वों को क्या कहा जाता है? The element belong to second period. तो दूसरी दूसरी अवधि जो होती है सेकेंड पीरियड तत्वों को क्या कहा जाता है? तो सेकेंड पीरियड तत्वों को इसमें से सामान्य तत्व भी नहीं कहा जाता है, उत्कृष्ट गैस भी नहीं कहा जाता है, संक्रमण तत्व भी नहीं कहा जाता है। तो इनमें से कुछ भी नहीं कहा जा सकता है, कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस तत्व में सबसे कम गलांक होता है? तो सबसे कम गलांक जो होता है से रेडॉन में होता है। तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, कंडक्टर की प्रतिरोधक क्षमता बढ़ती है। तो कंडक्टर की प्रतिरोधक क्षमता जो बढ़ती है सो किसके कारण से बनती है, बढ़ती है? तो वो प्रतिक्रिया के कारण से बढ़ती है या किसके कारण से बढ़ती है? तो वो जो बनती है उसका जो क्वेश्चन पूछा जाता है ना, कंडक्टर की प्रतिरोधक क्षमता जो से किसके कारण से बढ़ती है? तो कंडक्टर की प्रतिरोधक क्षमता जो बढ़ती है लंबाई बढ़ाने से बढ़ती है, क्रॉस सेक्शन का घटते क्षेत्र के कारण बढ़ती है और बढ़ता हुआ तापमान से बढ़ती है। तो ऑल ऑफ these होगा इसका आंसर। तो ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर होगा। पत्थर को लात मारने मारते वक्त एक व्यक्ति को चोट किस कारण से लगती है? तो वो प्रतिक्रिया के यानी कि रिएक्शन के कारण उसे चोट लगती है। अगला क्वेश्चन है, न्यूनतम तापमान किसके द्वारा मापा जाता है? तो न्यूनतम तापमान जो मापा जाता है सो अल्कोहल के द्वारा मापा जाता है। पूछा जाएगा क्वेश्चन, न्यूनतम तापमान किसके द्वारा मापा जाता है? तो ये अल्कोहल थर्मामीटर के द्वारा मापा जाता है। तो ऑप्शन नंबर ये इसका सही आंसर होगा।
निम्नलिखित में से कौन सा तत्व कमरे के तापमान पर एक तरल है? तो कमरे के तापमान पर एक द्रव अवस्था में जो पाई जाती है सो कौन सा तत्व पाई जाती है? तो मरकरी तत्व पाई जाती है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसे किसमें आयनिक और सहसंयोजक बंध होता है? तो आयनिक और सहसंयोजक बंध जो है सो एन ए ओ एच में है। तो ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एक खराब थर्मल कंडक्टर है? तो खराब थर्मल कंडक्टर जो है सो ग्लास है। तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर होगा। एल्युमिनियम, कॉपर, सिल्वर जो से गुड गुड थर्मल कंडक्टर है। अगला क्वेश्चन है, एक रेफ्रिजरेटर में एक शीतलन प्रणाली हमेशा होनी चाहिए। तो एक रेफ्रिजरेटर जो होती है कूलिंग कूलिंग सिस्टम में, तो रेफ्रिजरेटर में एक शीतल कूलिंग सिस्टम जो होने चाहिए सो कहाँ पे होना चाहिए? तो शीर्ष, ये एट the top यानी कि शीर्ष पर होना चाहिए। तो ऑप्शन नंबर ये इसका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है ट्वेंटी फोर नंबर का यानी कि एक सौ चौबीस नंबर का क्वेश्चन है, सेंटीग्रेड स्केल का आविष्कार किसने किया? तो सेंटीग्रेड स्केल का आविष्कार जो किया था सो एंडर्स सेल्सियस ने किया था। तो ऑप्शन नंबर ये इसका सही आंसर होगा। जिप्सम पोर्टलैंड सीमेंट में जोड़ा जाता है। तो जिप्सम पोर्टलैंड सीमेंट में जोड़ा जाता है तो क्या जोड़ा जाता है? सेटिंग की प्रक्रिया मंद जोड़ी जाती है। तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर होगा। सोडियम बाइकार्बोनेट को दृढ़ता से गर्म करने पर क्या उत्पाद बनता है? तो जब हम सोडियम सोडियम बाइकार्बोनेट को दृढ़ता से यानी गर्म करते हैं, स्ट्रॉन्ग से गर्म करते हैं, तब क्या चीज़ का निर्माण होती है? तब सोडियम कार्बोनेट का निर्माण होती है। तो ऑप्शन नंबर ये इसका सही आंसर होगा। एल्युमिनियम नाइट्रेट का रासायनिक सूत्र क्या है? तो एल्युमिनियम नाइट्रेट का रासायनिक सूत्र है ये I N है। तो ऑप्शन नंबर ये इसका सही आंसर होगा। हेप्टे हेप्टाइंस है, तो हेप्टाइंस जो है एक प्रकार की क्या है? तो अधूरे यानी कि इनकम्प्लीट एंटीजन है। तो ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर होगा। गोबर गैस का प्रमुख घटक क्या है? तो गोबर गैस का प्रमुख घटक मीथेन है। ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर होगा। भाप इंजन में उबलते पानी का तापमान अधिक हो सकता है क्योंकि भाप इंजन में उबलते पानी का तापमान अधिक हो सकता है क्योंकि बॉयलर के अंदर उच्च दबाव होता है। बॉयलर के अंदर उच्च दबाव होता है, इसलिए भाप इंजन में उबलते पानी का तापमान अधिक होता है। अगला क्वेश्चन है, पायरोलुसाइट एक अयस्क है, एक खनिज है। तो पायरोलुसाइट एक प्रकार की क्या है? खनिज है, अयस्क है। सो किसका है यानी किसका है? मैग्नीज, मैग्नीज का है या मरकरी का है? तो मैग्नीज का है। तो ऑप्शन नंबर बीस का सही आंसर होगा।
अगला क्वेश्चन है, कौन सा पादप हार्मोन आरएनए और प्रोटीन बनाने में सहायक होता है? तो वो हार्मोन का नाम बताएँ जो आरएनए और प्रोटीन बनाने में सहायक होता है। तो ऑक्सीजन जो होती है, ऑक्सीजन जो होती है वही हार्मोन प्रोटीन और आरएनए बनाने में सहायक होती है। एक एच टू अणु में हाइड्रोजन बॉन्ड की अधिकतम संख्या कितनी होती है? एच टू ओ यानी जल अणु में हाइड्रोजन बॉन्ड की अधिकतम संख्या कितनी होती है? तो अधिकतम संख्या चार होती है। तो ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर होगा। आदर्श आदर्श व्यवहार से विचलन अधिक होगा यदि गैस के अधीन है, तो इसका आंसर जो है क्या होगी? तो आदर्श व्यवहार से विचलन अधिक होगा यदि गैस यदि गैस का अधीन है, कम तापमान और उच्च दबाव। आदर्श व्यवहार से व्यवहार से विचलन अधिक होगा, अधिक तब होगा जब तापमान कम होगा और दबाव ऊंच होगा। तो ऑप्शन नंबर ए के साथ इसका आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, मक्खन एक प्रकार की है, तो बटर जो से एक प्रकार की क्या है? तो बटर एक प्रकार की दूध में छितरी हुई वसा है। तो fat fat dispersed in milk यानी कि छितरी हुई फैला हुआ क्या है, एक प्रकार से वसा है। तो इसको क्या बोलते हैं? Fat disperse dispersed in milk. तो ऑप्शन नंबर ये इसका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, एक प्रणाली जो परिवेश के साथ ऊर्जा का आदान प्रदान कर सकती है लेकिन कोई लेकिन कोई बात नहीं है। A system which can exchange energy with the surrounding but no matter is called, यानी लेकिन कोई बात नहीं है तो उसे क्या कहा जाता है? तो उसे हम लोग एक बंद प्रणाली कहते हैं, अ क्लोज सिस्टम कहते हैं। तो ऑप्शन नंबर किसके साथ होगा? ऑप्शन नंबर जो इसका आंसर जो होगी से सी के साथ होगी। तो इसका आंसर ऑप्शन नंबर सी के साथ होगी। अगला क्वेश्चन है, बुल विल्स में भाग लेता है, तो बिल विल्स में कौन कौन सी भाग लेती है? तो अलैंगिक प्रजनन जो होती है यानी कि वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन जो होती है, रिप्रोडक्शन जो होती है वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन, वो बुलबिस बुलबिलिस में भाग लेता है। तो ऑप्शन नंबर बीस का सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, कृत्रिम बारिश छिड़काव के कारण होती है, तो कृत्रिम बारिश छिड़काव के कारण होती है। Artificial rain is caused by raining.
तो एक बादल के विपरीत कोलाइडल धूल का आरोप लगाया। तो एक बादल के कृत्रिम बारिश जो होती थी, कृत्रिम बारिश छिड़काव के कारण होती थी, जो एक बादल के विपरीत जो कोलाइड धूल के धूल से होती थी, जिसमें आरोप लगाया गया है। तो ऑप्शन नंबर डी इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन ऊर्जा का वाणिज्यिक स्रोत नहीं है? Which of the following is not a commercial source of energy. तो कॉमर्शियल सोर्स जो से कॉमर्शियल सोर्स ऑफ एनर्जी यानी कि ऊर्जा का कॉमर्शियल सोर्स जो से नहीं है, तो क्या नहीं है? लकड़ी नहीं है, प्राकृतिक गैस तो है, पेट्रोलियम है, कोयला है। तो ऑप्शन नंबर डी इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा सफ़ेद फास्फोरस है? तो सफ़ेद फास्फोरस पी फोर है। तो गाइस हम लोग 140 क्वेश्चन रिवीजन कर चुके हैं। आप लोग भी इस क्लास को, इस वीडियो को एक बार देखें और आप लोग टेस्ट लग, टेस्ट की फॉर्म पे इस क्लास को देखें, ताकि आप लोग भी महसूस कर सकें कि हम लोग जीके जीएस का कितना तैयारी किए हैं। तो इस क्लास को अब हम लोग समाप्त करते हैं। तब तक सबको ऑल the best. अब हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट क्लास।